हालो दोस्तों कैसे हूँ आप सब तो आज का वीडियो भी मैंने इवनिंग से ही स्टार्ट किया है और यहाँ पर मैं बना रही हूँ अभी चाय जो शाम के टाइम की चाय बनती है वही मैं यहाँ पर बना रही हूँ मैं बहन की थोड़ा सा सर में दर दो रहा है तो मैंने सुचे चलो जल्दी जल्दी से चाय बना लेते हैं उनको भी दे देते हैं और बच्चों का दूद भी डाल देते हैं तो अभी दो उठे हुए हैं एक सोरा है तो उनके लिए मैं तब तक कप में दूद डाल दूँगी औ अगर आप लोगों को कोई वीडियो में कमी नजर आती है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको सुधार करने की पूरी कोशिश करूँगी, वैसे तो आप लोग भरपूर प्यार दे रहे हो, भरपूर सपोर्ट दे रहे हो, जि आप सब आप सब बहुत बढ़िया होंगे और शिक्ठाक होंगे, आज दिन मंडे है और मंडे का मैंने वीडियो स्टाट किया, भी चायवाई बना करके, पीक करके, बैटी थी, सोचा चलिया, अभी मैंने अपने जस्ट बाल कंगी किये हैं, और उसके बाद में फिर मैंने आप लोगों से बात करना स्टाट कर दिया है, आज दिन मंडे है, दो दिन से बहुत बेकार वाली गर्मी हो रही है, मतलब खतरनाक वाली गर्मी हो रही है, रात में नींद भी नियाई गर्मी की वज़ा से, हमारा जैसे ही हमने सीफ्ट किया ह उसमें कूलर आया है, तो कूलर में मतलब लाने में उसकी आगे की पंखडिया जो है, वो मुड़ गई है, तो हमने कोशिश भी किती, रात चलाने की पर वो नहीं चला, उसमें करंट भी आ रहा है, तो हमने फिर जादा रिस्क नहीं लिया, हमने का कभी बच्चों अच्चो तो चले आज का वीइडियो स्टार्ट करते हैं मैंने सोचा चलो दो मिनट आप लोगों से बात कर लिते हैं मुझे बनाना है अभी केक और केक बनाने लिए विसकटे के सब निकाल करके रखे हैं पर लाइट नहीं है लाइट आज आते ही वरं बिसकटे मिक्सी में पीरतर तब जाकर की केक बनाऊंगी और आज थोड़ा सा केक की जो क्वांटिटी है वो ज्यादा होगी तो मैं इसलिए सोच रही हूं कि किस चीज में बनाऊं वही बरतन ढूंड रही थी कि किस बरतन में बनाऊं तो मैंने यहां पर बिस्किट निकाल करके रखे हुए हैं एक इनो का पैकिट मंगाया हैं दो तरीके के बिस्किट हैं यहां पर यहां एनो खरणे खान्व टें बंटिस्ट यह सरा टन्यों सब्स्ट्स्तार करोगा है यह से फांटे दो आख ड़यता है मौने टो स्फ हुआ यह स्फ reflecting एक का रह gitा व्या만 कि को कश शहत्य Чज ऑ हें लोगी तजरा यहां नो तो अभी मैं पूरा घर एक बार शाम के टाइम में पूरा घर समेटना पड़ता है तो अभी मैं पूरा घर समेटना सारा सामान इधर उधर पड़ा हुआ है वो लगाना है उसके बाद में मुझे कहीं पर जाना भी है तो वही सब चीजें तो हम अभी आए है नरसरी में आप लोगों को पताई है मुझे पेड़ पोदों का बहुत ही जादा मतलब सोंक है अच्छा लगता है घर में पेड़ पोदे मुझे बहुत जादा ही पसंद है तो मैं यहाँ पर कुछ जरूरी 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 जो मुझे स्टाइम पर चाहिए वो प्लांट लेने आई थी पर वही है न एक दो पोदा तो मैंने फिर वैसे भी ले लिया क्योंकि मु नर्सरी में घूम रहे थे बहुत सारे पेड़ पोदे थे और बहुत अच्छे अच्छे ते काफी बड़ी नर्सरी थी तो थोड़ी सी देर हम यहाँ पर घूमे देखा फिर हमने नेक्स्ट टाइम के लिए भी कुछ पोदे हमें पसंद आये तो हमने सोचा क्योंकि बाइक पड़ी थी हलकी ही वारिश पड़ी थी ज्यादा तेज तो नहीं पर मोसम बिल्कुल चेंज हो गया था अजया थाँ पर चुछ पर चाहा थाँ तो अभी जो थे जो प्लांट हमें लेने थे वो हमने अभी उनको पैक कराना है क्योंकि बाइक पर कैसे लेकर के जाएंगे तो वही देख रही थी मैं और बस घर जाकर के इनको लगाएंगे सारे मैंने जो लिए हैं वो इंडोर लिए हैं और क्योंकि वह यह ना घर के अंदर रखने के लिए मुझे चीए थे और मौसम काफी अच तोड़ करके दो तरीके के हैं यह और इनको में तोड़ करके डाल रही हूं इनका पीसने के बाद में एक पाउडर बनाना है केक बनाना जब से यह लोगडाउन हुआ है ना केक बनाना इतना आसान लगता है कि जटपट से बन जाता है ज्यादा ताम जहां भी नहीं करने हो और यहां पर मैं बना रही हूं butter paper क्योंकि मेरे पास में घर पर butter paper अभी नहीं है तो मैंने देखा था videos देखी यूट्यूब पर तो वो घर पर ही बता रहे थे कि butter paper कैसे बनता है तो मैंने इस पे तेल नहीं घी लगाया है ताकि कोई न smell सी ना रहे और बस फिर tissue paper से अच्छे से सारा जो भी एक्ष्ट्रा गीता वो मैंने पोंच दिया है और इसको अकबार में या कागज में थोड़ी सी देर के लिए लपेट करके रख देंगे ताकि इसका जो भी एक्ष्ट्रा वो है वो सारा सूख जाए तो पस इसमें थोड़ा थोड़ा दूद डाल करके मैं इसका मैंने cut कर लिया है बिल्कुल सी size का तो मैं आज जो cake है वो तवे पर बनाऊंगी मैंने देखा है कि तवे पर भी बन जाता है देखते हैं कैसा बनता है और बस अभी मैं इसमें डाल दूगे इनो इनों डालने के भाद में यह process बहुत ही तीजी से करना होता है, बस इनो डालते हैं, यह सारा batter जिसमें हमको cake बनाना है, उसमें transfer कर देना है, और थोड़ा सा इसको tap-tap कर लेना है, ताकि जो सारे इसमें से bubbles से फूटने लगते हैं, गैस ना बने उसकी वज़ा से, तो बस तवे पर मैंने यह रख दिय है, उपर से मैंने प्लेट ढख दिया है, और कुछ वजनदार में इसके उपर रख दूँगी, और यहां पर मैंने चोकलेट सिरफ बना करके रख लिया है, चोकलेट को melt करके, बहुत देर बाद लाइट आई है, काफी टाइम बाद, क्योंकि हलका सा बारिश का मोसम हो गया है, वो भी लगाएंगे, तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, और यह रख दिया है, मैंने बनने के लिए, जैसे कि मैं बता रही थी ना, मतलब थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, तो इतना बड़ा मेरे पास में कोई भीगोना नहीं है, कि मैं इसको उसमें रख दूँ, तो इसलिए मैंने यह रख दिया, तवे पर, तवे पर मैं पहली बार बना रही हूं, देखते हैं कैसा रिजल्ट आएगा तवे पर बनाने से, और यह गए थे, मेरे सूंट लेकर के आई है, अब मैं आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ में क्या क्या शेर करूं, सूंट दिखाऊंगी, चलिए सूंट बाद में दिखा दूँगी, अपनी अगली वीडियो में दिखा दूँगी में, मेरे सूंट सिल करके आई थी में, आप लोगों को दिखाए भी थे, तो वो सूंट मेरे सिल करके आई है, अभी मुझे अपने पोधे जो है, क्योंकि जब तक म मैं पहारून को रख लूँगी और अभी लगाएंगे तुलसी का पोधा नहीं था सुभा में पूजा करती हूं तो जल देने के लिए बड़ी दिक्कत हो रही थी जल देने के लिए तुलसी का पोधा चाहिए चाहिए वो नहीं था वो मैं जरूर लेकर के आयूं और एक दो अब इसको बनने में टाइम है तब तक मैंने चोकलेट सिरफ बना करके रख दिया है आज थोड़ा सा मोसम ठीक हो गया है क्योंकि बारिश आयती तो हलकी सी बारिश नहीं मोसम चेंज कर दिया है हुआ है तो मैंने न थोड़ी से मूर्मूरे मंगा करके रखे हुए थे तो मैं इनकी बना रही हूँ भेल और सब अपने तरीके से इनको फ्राइट भी करके बना सकते हैं पर मैं वैसी बना रही हूँ सिंपल तो यहाँ पर मैंने कट कर लिया है एक खीरा और इसमें आप अपनी मर्ज फेली से कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हो पर इसमें यही जाता है खीरा प्याज टमाटर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं क्योंकि बच्चे है तो मैं इसमें हरी मिर्च नहीं डालूँगी प्याज डाल दी है कट करके 2 उटक यहाँ पर छुटे-छुटे से टमाटर लिए है वो डाल दूँगी और बहुत अच्छी लगते हैं और बहुत जल्दी से बन जाती है बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है इसको जटपट से तयार हो जाती है बन करके तो मैंने यहाँ पर एक निम्बू ले लिया है निम्बू के जो बीज थे वो मैंने अलग निकाल पूरा एक निम्बू में इसमें डालूंगी और बस निम्बू डालने के बाद में फिर मैंने डाल दिया इसमें काला नमक और चाट मसाला चाट मसाला इसमें आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालिएगा और थोड़ी सी डाल दिया मैंने इसमें काली मिर्च सब चीजे डालन के बाद में अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और एक मैंने लिया है यहाँ पर नमकीन भी लूंगी थोड़ी सी जो मिक्स नमकीन होती है वही वाली थोड़ी सी मैंने इसमें डाली है सोस तो यह मिक्स वाली जो होती है वो वाली नमकीन है इसमें हर चीज मिली हुई होती है तो इसका एक क्रंची सा टेस्ट आता है इसी में, तो मैं बस सारी कर्टोरियों में सबके डाल करके, बराबर बराबर बाटने होते हैं, क्योंकि बच्चे फिर न, ये कर दे कि इसको ज़्यादा मिल गया, मुझे थोड़ा मिला है, तो चलिए हमारी भेल भी तयार होगी है, बहुत टेस्टी लगती है खाने में भी, अभी हमने इन पोदो को जो है वो लगा दिया है, और अभी हम सोचे थे कि कहां कौन सा पोदा रखेंगे, इन में से तो मनी प्लांट तो जहां पर रखा हुआ है, वहीं पर रखूँगी क्योंकि यहां पर अच्छा लगेगा, और जो यह बीच वाला पोदा है, इसको रखूँगी में किचन के सामने, यह वहां पर बहुत सुन्दर लगेगा, तो काफी अच्छे लग रहे थे यह भी, दो-तिन पोदो से ही घर में रोनक सी आगी है, जान सी आगी है, वैसे भी मेरा घर थोड़ा सा फैला हुआ है इस टाइम पर, मुझे तो सजना तेरा प्यार गी है, अभी जो है केक बनाया था, केक खा खुबी लिया, क्योंकि बच्चों से इंतजार नहीं हो रहा था बिलकुल भी, और केक बनाया, उसके बाद में फिर मुर्मुरे मंगाय थे, तो उसकी जो भेल बोलते हैं, वो भी बनायी थी, बच्चों ने वो भी खाई, मज़ा आ गया, खा करके बच्चों के साथ साथ में हमने भी खा लिया, और अभी जो है, शाम के खाने में दाल बनायी है, देखते हैं, बच्चे खाएंगे, कैसे करेंगे, वैसे, भूख तो नहीं बच्चे, क्योंकि पहले वो खा लिया, फिर केक हो गया, केक भी हैवी होता है, क्योंकि बिस्किट का बनता है, अभी जो है, मुझे आप लोगों से हाँ, मेरे अभी आदा गया, आप लोग कमेंट कर रहे हो, बहुत सारे कमेंट मुझे आये हैं इस तरीके के, कि इस घर का रेंट कितना है, तो इस घर का जो रेंट है, वो साड़े 6,000 रुपे है, साड़े 6,000 रुपे यहां का रेंट है, यहां पर रेंट के जो मकान है न, ज़्यादा मतलब दिल्ली की तरह नहीं है, इसमें चार रूम है, एक स्टोर रूम है, पीछे गली है, दो रूम है, एक टीवी वाला रूम है, एक बाहर रूम है, और आपने देखा होगा जो बरामदा है, बरामदा ही बोलते हैं, हमारे याद जो बरामदा है, वो भी काफी बड़ा है, और काफी बड़े बड़े वोश तो काफी स्पेस है में मुझे इस मकान का जो नक्सा है वह बहुत पसंद आया है बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया हुआ है और पेंटिंग मेंटिंग इस घर की बहुत अच्छे तरीके से उरकिये जिस दिन भी मैं आप लोगों के साथ में यहां का हाउस टूर शेयर करूं और मिलेंगे अभी इस वीडियो का यहीं पर मैं एंड करती हूं और मिलूंगी आप लोगों से एक अच्छे से वीडियो के साथ में एक एनरजी भड़े व्लोग के साथ में कुछ मुझे आप लोगों की शिकायत हो रही थी कि दीदी आप आज कल रूटीन शेर नहीं कर रहे ह रूटीन कम हो रहा है आपका सो मैंने आज कोशिश की है कि प्रोपर रूटीन शेर करूं आप लोगों के साथ में मुझे अपना मॉर्णिंग रूटीन शेर करना है जिसकी बहुत जादा डिमांड आ रही है कि आप अपना मॉर्णिंग रूटीन शेर कीजिए सो आप सभी जानते ही है आभी मैं shift ही हूँ वहiben है जैसे ही हुगा वैसे ही मैं आप लोगों के साथ में शेर करूंगी बहुत लंभी चोड़ी बात हो गयी चलिए फिर मिलेंगे आप लोगों से एक अच्छे से व्लोग के साथ में वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीस आप वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा अगर आपका कुछ भी कोशन है तो मुझे कमेंट बोक्स में जरूर कूछेगा मैं आंसर करने की आप बुरी कोशिश करूंगी आज से मैं सारे कमेंट का रिप्लाई करूंगी क्योंकि आप थोड़ा सा फ्री हो गई हूँ आप भी टाइम निकाल करके मुझे कमेंट करते हो तो मेरा भी फर्ज है कि मैं भी टाइम निकाल करके आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई करूं तो चलिए बाइबाइ टेक केर ख्याल कि अपना कुछ रही है